पॉम नमाशिवाय पॉश माश सुक्लपक्ष ब्रिहस्पत वार एक आजशी तिथी पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा आज भी कृतिका नक्षत्र में दिन में एक बज़ कर चालिस मिनट तक चलते रहेंगे तत्पस्चात रोहरी नक्षत में प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षत्र स्वामी चंद्रडेव है आज के जन में जातक सुंदर, सत्यवादी, पवित्र हिर्डेवाले, प्रिये बचन बोलने वाले, धनवान, धर्म कर्म में कुशल होते हैं ऐसे जातक दूसरों की कम्यों को जानने वाले, प्राकरतिक सौंदर्य के प्रेमी, नाटक क्ता संगीत में रूची रखने वाले, सामाजिक प्रतिष्ठा, एवं सम्मान पाने के इच्छुख, परोपकारी और इस्फिर चित्त वाले होते हैं ऐसे जाता कि मानदार और सच्छे व्रतियों को सम्मान करने वाले होते हैं यदि सहयोगी लगन दहाब दर्शा ठीक रही, शुक्र और चंदर्मा की इस्थिती अनकूल रही तो पूर सफल होंगे आज भी चंदर्मा पर ब्रिहस्पत्ती और शुक्र की सप्तम द्रिष्टी और केतू की पंचम द्रिष्टी कायम रहेगी मगर नक्षत प्री चंदर्मा का होगा, जिससे अभूत पूर वो उत्साह और कारे शैली में सुधार परिलक्षित होगा हर कारे करने में सकारात्मक प्रयास साथ देंगे, रचनात्मक क्रिया सीलता और दिढ़ विश्वास कारे छित में सफलता दिलाएगी ब्यावसाई कुथान में मिसाल काइम करेंगे और अधिकारियों की सकारात्मक पेरना और उचित दिशा नियोगेस जारी रहेगा आज भी चंद्रमा अपने उचरासी में ही चलते रहेंगे जिस से द्रिढ़ विश्वास और सकारात्मक प्रयासों को बल मिलेगा आध्यात्मी कुर्जा में बृद्धी होगी और अपने आपको सफल महसूस करेंगे आज के दिन दोहेरी नक्षत्र लगा हुआ है इस दिन भी किसी को पैसा उधार या कर्ज नहीं देना चाहिए अन्यथा धन वापसी में कई तरीके की मुश्किलें सामने आ सकती है आज का राहु काल दोपार डेढ़ वजे से तीन वजे तक लगा रहेगा इस दोरान किसी नए काम की शुरुवात नहीं करनी चाहिए मेश राशी वाले जात्मों के लिए धन लाव की इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी और आर्थिक सहयोग कायम रहेगा वांडी की सौम्मेता और वाक पटुता में बृद्धी होगी मानसिक सुकून और माता के स्वास समन्दी मामलों में सुधार का संक्यत मिलता है आपकी सक्रियता और प्रबल उत्साह की प्रवरित्ती हर काम में सफलता दिलाएगी हलाकि कुछ कामों में अनावस्क रुकावर या विवात की संभावना भी बनती है मगर अधिकारियों के सहीयोग और दिढ़िच्छा सक्ती से आप उसका समाधान निकालने में सफल रहेंगे साजे तारी के प्रस्ताव लाग दायक रहेंगे नीजी संभन प्रगाड होंगे विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धोगा और वयवाहिक योजनाई फलिभूत होंगी ब्रिश रासे के जाथियों के लिए चंद्रमा आती रासी पर ही बैठ हैं साज संबंधी मामलों में सम्रेदन सील महसूस करेंगे मगर आठिक पक्ष मजबूत रहेगा सगे संबंधीयों से भी लाव की उम्यद बनती है कारेच्ष्यत में अपनी उर्जा का भरपूर इस्तेमाल जारी रहेगा मगर कुछ मामलों में मन का अंतरदंद बना रहेगा हालाकि अधिकतर मामलों में आपको सफलता भी मिलेगी कुछ रुके हुए काम संपन्ध होंगे और संतान संबंधी आत्मिश्वास में बिध्धी होगी विध्यार्थियों के लिए आज का दिन सहीयोगी रहेगा, सिछ्छा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा मिथुन डाशिके जात्रों को मानसिक दबाव महसूस होगा और धनलाव की स्थिति सामानी रहेगी ब्यावसाइक विकास में आपकी सकारात्मत पहल कायम रहेगी जिसका लाव ही आपको मिलता जाएगा विभागी सहीयोग मिलता रहेगा और रुके हुए काम संपन्ध होंगे संबंधित मामलों में यात्रा या प्रवास की स्थिकी संभावित है पारिवारी प्रेणा आत्मिश्रास को बढ़ाने वाली होगी मगर कुछ कारियों में थोड़ा बिलंब और खर्च का संकेत मिलता है अधिकतर कार्य पूरे होते जाएंगे और साजेदारी लावदायत रहेगी संतान संबंधि जायत की पूर्ती होगी विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है आपके प्रयास राथक होंगे मगर वाहन सावधानी से चलाएं कर्क राश के जात्मों के लिए मानसिक दबाव और खर्च की प्रवित्ती में सुधार होगा आए संबंधि मामलों में सहयोग मिलेगा और लाव की इस्तिती बनी रहेगी आपके प्रतिष्ठा में बिद्धी होगी और नेत्रित करने की छमता बढ़ी रहेगी विद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा मगर सपलता संभावित है सिंग राश के राश स्वामी सूरी केत्यू के साथ मकर राशी पर चल रहे हैं और चंद्रमा आपके दस्वे घर में चल रहे हैं कारे छेत्र में सहयोग बना रहेगा और संभावित है द्यावसाई क्रिया सिल्टा में मदद मिलेगी और नई कारी वजनाओ के बिस्तार में अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा रुके हुई आर्थिक वजनाएं सलिगूत होंगी मगर जिन मामलों में आपकी साथक वहल कमजोर पड़ गई थी वह काम भी अब संपन्ध होंगे संतान संबंधी सहुलियतें बनी रहेंगी विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता की उमीद बनती है मगर स्वास संबंधी वी से सावधानी रखनी चाहिए कन्या राशी के राश्वामी बुद्ध सनी के साथ चोथे अस्थान में बैठ हैं और ब्रिस राशी में चंद्रमा भाग्यभाव में चल रहे हैं आर्थिक मामदों में सहयोग बना रहेगा और भाग्यवस कुछ काम अच्छे होंगे नई कारियोजनाओं के लिए सरकारी सहयोग जारी रहेगा मगर कुछ मामदों में सावधानी पेच्छित है मित्र वा सहयोगियों से भी याथिक लाव की उम्मीद बनती है साजेदारी के नए प्रस्ताव सामने आएंगे जिन्हें लागू करने में सफल रहेंगे साथ ही ब्यावसाई की स्थिर्था बनी रहेगी मगर संतान संबन्दी चिंता आज लगी रहेगे दिध्याथियों को सिछा प्रत्योगता में सफलता संभावीत है धार्मिक भावना विक्सित होगी और वैवाहिक प्रयास फलिगूत होंगे। शासन सप्ताव और धिकारियों का सहयोग बना रहेगा। हाला कि कुछ मामलों में अनावसक, ब्यद्रता, धवराहत, और ब्यभारिक तोर पर दोसा रोपड और गुलात फाहमी के सिकार हो सकते हैं। मगर कारे चमता और दिड़िक्षा सकती में सुधार की प्रक्रिया जारी रहेगी और कारी वजनाओं में आपके रचनात में प्रयास सार्थक होंगे। नीजी सम्मन प्रगार होंगे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा। विद्यात्यों के लिए आज का दिन सामानी होगा, सिक्षा प्रत्योगता में प्रयास जारी रखें। धनुराशोण रास्षरामी ब्रियाशपती ब्रिष्षिक रासे में बाराहवे भाव में और चन्दल्मा ब्रिष रासी में छृत्वे भाव में चल रहे हो सार्ष होगा। हलाकि कार्विवजनाय पूरुवर्थ चलती रहेंगी और आठिक लाव के इस्तिती मन मुताबिक बनी रहेंगी साजेदारी लावदायक रहेंगी वाणी पर नियंत्रन बनाए रखें विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा प्रयास राथक होंगे मगर वहां सावधानी से चलाएं मकर राश के राश्वामी सनी बारहमे भाव में बैठे हैं और चंद्रमा पांचमे भाव में चल रहे हैं कारेच्छेत में उत्साह के साथ गती आएगी और संबंदित मामलों में सहीयोग मिलता रहेगा सरकारी विभार से लाव और अनुकूलता बनी रहेगी नई कारी वजनाव में सासन सवत्ता का सहीयोग और अधिकारियों का सानेध्य सामिल होगा आठिक लाव की इस्तिती सामाने रहेगी मगर कुछ मामलों में रूकी हुई योजनाय संपन्ध होंगी और धन लाव संभावित है मगर स्वास संबन्धी सावधानिया रखनी चाहिए नीजी संबन्ध प्रगार होंगे विद्यात्यों के लिए आज का दिन सहीयोगी रहेगा अध्यन अध्यापन में अपने प्रयास जारी रखे और सामाजिक समरों में संभानित होने का मौका मिलेगा कुम्भ राश्रिय राश्रामी शनी 11 भाव में बैठ है चंदरमा चोथे भाव में ब्रिशराशी में चल रहे है स्वास संबन्धी समस्याओं में कमी आएगी हलाकि नीजी सुख संपत्ती में विद्धी होगी और वयवाहिक मामलों में चल रहे है सफल होंगे कारेच्षेत्र में उत्साफ और इस्ति बनी रहेगी पहले की चलिया रही योजनाओं में गती आएगी अधिकारियों का सहीयोग जारी रहेगा आठिक लाव के इस्तिती मन मुताबिक बनी रहेगी वारिवारिक दायत की पूर्ती होगी और विद्ध्याथियों के लिए आज का दिन सहीयोगी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता की संभावना बनती है प्रयास जारी रखें मीन राशिके राश्वामी ब्रिहस्पति शुक्र के सार भागे भाव में बैठें और चंद्रमा तीसरे भाव में चल रहे हैं प्रयासों का दोर जारी रहेगा दिढ़ विश्रास और साथक पहल में गती आएगी चंद्रमा उच्चे के हैं और पराकरम भाव में चल रहे हैं पहल करने के प्रवरित्ति बनाए रखें मगर सावधानी भी अप्रेक्षित है भागे वस काम अच्छे होंगे हलाकि आठिक लाग में सहयोग बना रहेगा और नई कार्योजणाओं के लिए समय अनकूल है नीजी जिन्मेदारी बढ़ेगी और नीवेश लावकारी रहेगा संतान संबंधी चिंताओं में कमी आएगी मगा स्वास संबंधी सावधानी रखनी चाहिए विध्यातियों के लिए आज का दिन सामान है अध्यान अध्यापन में सहीयोग जारी रहेगा और वैवाहिक मामले पलिभूत होंगे आज के लिए वस इतना ही कल फिर में लेंगे ओम नमाशिवाए